हे गाईज वेलकम बैट तो माई यूटूब चैनल दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने फाइनली गोप्रो 9 पर्चेस कर लिया है मैं आपको बताना चाहता हूं मैं अभी एक नया चैनल चालू करने वाला हूं जिसमें मैं विलॉगिंग करूंगा जिसके लिए मैंने गोप्रो कर लिया तो आज के वीडियो में मैं इसके अंबॉक्सिंग के साथ साथ आपको बताऊंगा कि मैंने इसको कहां से कितने प्राइज में पर्चेस किया और बॉक्स के अंदर में आपको क्या क्या देखने को मिल जाता है और यह जैनुवन है कि नहीं है वह आप कौन-कौन से तरीका से चेक कर सकते हैं तो वीडियो काफी ज्यादा इंट्रेफ्टिंग होने वाला है तो है गाइस मेरा नाम है अनीज और वाचिंग सोलंकी जी टेकनिकल तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप से एक छोटा सा रिक्वेश्ट है अगर आपको मेरे यह वी देना होगा गोप्रो का तो इसका बाइंग लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसको परचेस कर सकते है क्योंकि दोस्तों एमोजॉन में ऐसे बहुत सारे से लर्ड भी है जो डूप्लिकेट प्रोडक्ट सेल करते हैं कम में तो आप थोड़ा देखकर पर्चेस करिएगा तो चलिए अब हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट तो दोस्तों आपको यह कुछ इस प्रकार के बॉक्स पेकिंग में दिखाई देज देता है एमोजॉन में यह कुछ इस प्रकार का पैकिंग होकर आया था बॉक्स में जिससे मैंने इसको बाहर निकाल लिया क्योंकि एक्साइटमेंट दोस्तों इतना ज़्यादा था कि मैंने रोक नहीं पाया इसको ओपन करने से तो आप देख सकते हैं सबसे उपर में आपको गोप्रो का ब्रैंडिंग मिल जाता है हाइपर इसमूद 3.0 हीरो नाइन ब्लैक और इसमें आपको 20 मेगा पिक्सल का सेंसर 5K 30 प्लस 4K 50 30 मतलब 10 मीटर तक आप इसको स्विंग पूल जहां भी ले जाना चाहें ले जा सकते हो पानी के अंदर में और लाइव इस्ट्रीम कर सकते हो आप 1080P तक आप इसमें कर सकते हो तो सबसे पहले दौफतों यह जैन्वन है कि नहीं है वह पता करने के लिए मैं आपको बताना मिलेगा और तीसरा यहां पर मिलेगा यह तीनों चीज मिलेगा जो भी गो प्रो का इंडियन ऑफिशल वर्जन है उसमें ठीक है और उसके बाद मैं आपको इसको रजिस्टर कैसे करना है वह भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा ठीक है तो इसके बैक साइ युवर्ण करके पड़ लीजयगा ठीक है क्योंकि मैं पूरा चीज बताता रहूंगे तो बहुत जयादा लंबा हो जाएगा वीडियो तो चलिए दोस्तों अब मैं सिंप्ली इसको कट करता हूं मैं सिंप्ली इसको यहां से कट कर देता हूं तो चलिए मैंने इसको कर दिय टोल फ्री नंबर में मिल जाता है सारा सपोर्ट वगेरा सारा कुछ आप इसको पॉस करके पढ़ लीजेगा ठीक है तो चलिए मैं इसको रख देता हूं बॉक्स को अभी थोड़ा साइड में अब देखिए हमारा यह बैग मिल जाता है गोप्रो का जो की काफ़ी अच्छा ल सिम खुल गया सबसे उपर में आपको इसको कुछ इस पॉकेट में अब देखिए इसमें आपको एक मिल जाता है तो चलिए सबसे पहले इसको चेक भी कर लेते हैं कि किस टाइप का आपको इसमें केबल दिया गया है दोस्तों जब आप यह बॉक्स को खोलेंगे तो आपको हलका हलका अजीब का इसमेल आएगा वह उसमेल से पता कर सकते हैं कि यह प्रोडक्ट न राइए है ठेक है तो आप समझ सकते उपadoreष का आपको इसमेल आईगा जब भी आप इसको ओपन करेंगे तो तो दोस्तों इसमें आप को टयाप मिल जाते है USB to Type-C का आपको केबल मिल जाता है छोटू सा वायर मिल जाता है ज्यादा बड़ा नहीं मिलता उसके बाद वाल मांट करने के लिए आपको एक 3M का आपको पीछे में डबल साइडेट टेप के साथ दिया गया है तो आप इसको हेलमेट में चिपकाने से पहले थोड़ा मांटेड के लिए जो रहता है हमारा गोप्रो को मांट करने के लिए हलमेट में उसका ऐसे सेरीज का पाठ है और आपको मिल जाता है गोप्रो का एक छोटू सा बैटरी जो की 1710 mAh का है सायद कहां पर लिखा हुआ है यह दिखाई तो नहीं दे रहा है लेकिन यह लगभग 17 1210 mAh का लिथियम आयन बैटरी जो की काफी छोटा है दोस्तों देखिए जब हम इसको और करते हैं यह हम इसको देखते हैं Amazon यह फ्लिप कार्ड में तो यह काफी बड़ा दिखते हैं लेकिन रियल में काफी ज्यादा छोट हुए देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा छोटा है और हमारा जो में चीज जिसके लिए मैं बेसबरी से इंतजार कर रहा था इतना दिनों से फाइनली मैंने इसको पर्चेस कर लिया और देखिए बॉक्स के अंदर में कुछ नहीं रहता फाइनली इसको दोस्तों मैंने पर्चेस कर लिया इसका मैं बहुत ज्यादा बेसबरी इन intéressant कर रहा था यह कैμε्रे को लेने के लिए क्योंकि इसी कैमरा के कारां से मैं अभी तक वी लॉगिंग चालू नहीं कर पाया मैं आपको सच बता रहा हूं अभी तक मैं चालू नहीं कर पाया तो इस बार ओफर था और इस बार लेने का एक है action camera अभी तो इसका 11 वर्जन भी आ गया है लेकिन मैं 9 से ही satisfy हूँ क्योंकि मेरे को 9 ही लेना था क्योंकि अगर आप 10 लेंगे 11 लेंगे तो आप उसका प्राइस काफी जादा था 11 का तो पचास अजार से पाड़ था तो मेरे को vlogging के लिए एक अच्छा सा camera चाहिए था जो कि मेरे को जो भी मेरा requirement था वो मेरा GoPro 9 पूरा कर रहा था तो मैंने GoPro 9 पर्चेस कर लिया तो आप देख सकते इसमें आपको dual screen मिल जाता है आगे में आपको lens मिल जाता है सबसे उपर यहां पर आपको GoPro का branding मिल जाता है और यहां पर 9 black लिखा हुआ मिल जाता है बैक साइड में आपको primary आपको screen मिल जाता है और यहां पर आपको secondary screen मिल जाता है इसको लेने का मेरा यही reason था कि आपको इसमें दोनों साइड आपको display मिल जाता है यहां पर आपको helmet mount करने के लिए यहां पर आपको यह ऐसा कुछ निकल जाता है helmet mount करने के लिए और यहां पर आपको power का button मि कि आपको इसका पॉस और प्ले का बटन मिल जाता है तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर आपको बैटरी निकालने का देखिए ऐसे और लगाने के बाद आपको इसको ऐसे बंद कर देना है उसके बाद चली हम पावर बटन को दबाते हैं तो आप देख सकते हैं जो हमारा गोप्रो है वह चालू हो चुका है देखें इंग्लिस एग्री और तो देखिए इसमें आपको बोला जा रहा है इंस्टाल वन क्वीक एप और यूवर फोन तो फिनिश सेट अप लिव यूवर कैमरा ओन एंड फॉलो दा आप इंस्ट्रक्शन यह सारा कुछ आपको इसमें बोला गया है ठीक है तो अभी मैं इसकीप सेट अप कर देता हूं इ चर रहे है 2022 अभी हम कुछ भी डाल दे रहें तो आप देख सकते हैं यह हो गया चालू अब देखिए अभी इसमें डाला नहीं हूं अगर अगर डालता तो यहां से हम इसको चालू कर सकते हैं और पॉस्ट कर सकते हैं ठीक है और बंद करने के लिए आपको इसको फिर से है कि मैंने इसको कहां से और कितने पॉल्डे किया तो मैं आपको बताना चाहता हूं मैं इसको एमा जोन से पॉल्ड convenient में दे दूँगा इसका जो प्राइब सब्सक्राइब का था तो मैंने इसको पर्चेस किया अभी सेल में तो यह मेरे को अगर आपको यह लेना होगा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ और जो सेलर से मैंने पर्चेस किया है वह 100% जैनुवन है तो आप मैं जो लिंक दूँगा आप उससे जाकर इसको पर्चेस कर सकते हैं तो आज का वीडियो बस यही तदोफ्तों मिलते हैं नए वीडियो में बाई बाई टेक कियर